हेलो गुड मार्निंग स्टुडेंट्स वेलकम बैक टू यूर ओनलाइन क्लासिस आज हम क्लास फॉर्थ की हिंदी व्याकरन की बुक व्याकरन मेदिनी से चैप्टर सेवन लिंग जिसे इंगलिस में क्या कहते हैं जेंडर कहते हैं इसे पढ़ेंगे ठीक है तो लिंग क्या हो जाता है लिंग वचन और कारग तो हम सबसे पहले देखेंगे लिंग लिंग की अंतरगत हम देखा क्या देखा जाता है लिंग की अंतरगत की कि जाती का है इस्तरी जाती का है कि पुरूष जाती का तो क्या लिंग क्या होता है लिंग सब्द के सब्द के जिस रूप से या बोध हो कि वह शब्द पुरूष जाती के के लिए प्रयोग किया गया है या इस्तरी जाती के लिए प्रयोग किया गया है जिसे क्या कहते हैं लिं कहते हैं तो लिंग की भेद काइंस और जैंडर तो हम देख सकते हैं लिंग की कितने भेद होते हैं लिंग के दो भेद होते हैं हिंदी में लिंग के दो भेद होते हैं तो सबसे हैं सबसे पहले हैं पुल्लिंग और स्ट्रिलिंग pulling kya hotahain, pulling पुरोष याति का बोद कराने वाले शबद क्या कहलाते है pulling और स्त्रिलिंग, श्त्रि जाति का बोद कराने वाले शबद क्या कहलाते struggling ठीक है, तो आये हम next page number 47 पे देखते हैं pulling pulling शबद के जिस रूप से पुरोष या नर जाती का बोध होता है उसे क्या कहते हैं पुल्लिंग कहते हैं मतला पुरुष या नर मेल ठीक है उसे क्या कहते हैं पुल्लिंग जैसे बालक पिता, दादा, नाना नावकर, मालिक, खोड़ा, कुत्ता ये सभी क्या है ये सब्द ये सबी सब्द किसके लिए प्रयूक की जाता है पुरुश जाती के लिए अर्थाद नर्जाती के ठीक है नेक्स्ट में हम देखते हैं स्थ्रिलिंग सब्द के जिस रूप से स्थ्री या मादा जाती का बूध होता है उसे क्या कहते हैं स्थ्रिलिंग कहते हैं जैसे बालिका, दादी, नानी, माता, नौकरानी, मालकीन, घोडी, शेरनी, चिडिया, ये सबी क्या है, स्त्रिलिंग, स्त्रि जाती का बोध कराते हैं, ठीक है, तो इसके लावा और हम ये स्त्रिलिंग और पुलिंग की पहचान किस तरीके से कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर दिया है, निर्जी वस्तू के नाम भी पुलिंग, स्त्रिलिंग होती हैं, जैसे नगर, परवत, पानी, कमन, दूद, दरवाजा, आदी क्या है, पुलिंग शब्द है, और जबकि कक्षा, पुस्तग, कुर्शी, नदी, सबजी, बेल, आदी क्या है ये सब, ये सब इस्त्रिलिंग सब्द, ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं, पुलिंग की पहचान, पुलिंग की पहचान किस तरीके से होती है, जिन सब्दों के अंत में आ हो, आ हो, वे क्या कहलाते हैं, पुलिंग होते हैं, जैसे जंगल, यहाँ पर जंगल में क्या है, ला में क जरखा चिलका जाला ये सभी क्या है ये ये सभी पुरुष्याति का बोद कराते हैं जैसे संस्क्रित के दया लता गरीमा तथा हिंदी भाषय के मैना बर्खा आदी ये क्या है ये पुरुष्याति का बोद कराते हैं नेक्स्ट हम देखते हैं जल और स्थल भागों के नाम प् आते हैं भारत इंग्लाइंड युरोग आकाश पहाण पाताल ये सब क्या है पुलिंग ठीक है ряд के धाटुके नाम प्राय पुलिंग होती है जिते भी धातु तो है सोना चांदी तामब पीतल सीशा पारusion सब क्या है ये सर ये सब क्या पुलिंग ठीक है नेक्स्ट है द्रव द्रव पदार जशे शराम चासनी लसी आदी को छोड़ कर जितने भी द्रव जो बहने की चीजे है जैसे तेल इत्र शर्बत दूद शिर्का और पानी ये सब क्या है ये सब द्रवी है जिसे पुलिंग में प्रयोग पुलिंग के रूप में प्रयोग होता है ठीक है, नेक्स्ट है, महिनों और दिनों के नाम प्राय पुलिंग होते हैं, जैसे अप्रेल, दिसंबर, चैत, आसाड, सोमार, आदी ये सब क्या है, ये सब पुलिंग है ग्रहों और तारों के नाम, प्रीथ्वी को छोड़कर प्रीथ्वी क्या है, स्त्रेलिंग के रूप में प्रयोग किया जाते है ठीक है, प्रीथ्वी सब्द को तो जितने भी ग्रह हैं और तारे हैं, जैसे मंगल, शनी, चंडर, सूर्य, तारा, ध्रुब ये सब क्या है pulling नेक्स्ट है अनाजों के नाम अनाजों को जौर मक्का सरसो और अरहर इन सबी को छोड़ के ये जितने भी अनाज है उन्हें किस में प्रयोक किया जाता है pulling शब्द के रूप में ठीक है और जौर मक्का सरसो अरहर ये श्त्रिलिंग है जैसे चावल गेहूं ब बहु मूलनी पदार्तों की नाम मड़ी आदी को छोड़ कर बहु कौन-कौन से हैं जो pulling में प्रयोक होते हैं हीरा, पन्ना, उखराज, जवाहर, फिरोजा, मोती, माड़क्य, ठीक है ये सब क्या है pulling की रूप में प्रयोक होते हैं इकरांत शब्द प्राय क्या होते हैं जैसे नदी, रोटी, चौपी, पूरी, कचोरी, जलेबी, मचली, खटाई, इससे ये सब क्या है ये ये सब इस्तरिलिंग की रूप में प्रयोक होते हैं नेक्स्ट है भासाओं, बोलियों और लीपियों के नाम स्त्रिलिंग होते हैं जैसे हिंदी, मराथी, आवधी, उडिया, ब्रज, सिंधी, अंग्रेजी, फार्सी ये सब क्या है ये स्त्रिलिंग और जितने भी लीपियों हैं देवनागरी, गुरू, मुखी, रोमन ये सब ठी नदियों के नाम प्राई स्त्रिलिंग होते हैं जैसे गंगा, यमना, शरस्वती, कृष्णा, काविरी, गुदावरी, इस सब ठीक है नेक्स्ट है टा, वट, वत और हट के समाप्थ होने वाली भाव आचक संग्या स्त्रिलिंग होती हैं जैसे लास्ट में क्या आता है लास सब्द है ठीक है नेक्स्ट है हम देखते हैं जीलों के नाम प्राई स्त्रिलिंग होते हैं जैसे सांभर, पुष्कर, मन, सरोवर जील हैं ये स्त्रिलिंग के रूप में प्रियोग की जाते हैं तिथियों और नक्षत्रों के नाम प्राई स्त्रिलिंग होते हैं जैसे तिथि यह ना दिना प्रत्मा दित्य दित्य चतुर्सी यह सब भी क्या है यह क्या है इस्त्रीलिंग की रूप में प्रयोग होती है ठीक है नेक्स्ट है पुलिंग शब्दों से इस्त्रीलिंग में परिवर्थन करने के कुछ नियम यहां पर पताएगे हैं मतलब लिंग परिवर्थ तो सबसे पहले हम देखें, पूलिंग शब्द की आनत में, अगर आ, बड़ा आ होने पर ई प्रते लगाने से इस तरी लिंग में बदल जाते हैं, जैसे छोटा आ या बड़ा आ, अगर लास्ट में रहता है, यहाँ पर बड़ा आ लगा है, और यहाँ पर छोटा आ, यह इनक जास दासी, घोडा गोडी, गधा गधी, बकरा बकरी, रसा रसी, ठीके, नेक्स्ट अकारांद पूलिंग शब्दों की अंत में, आ को बड़ा आ करके स्ट्रिलिंग बनाए जाता है, जैसे यहाँ पर छात्र का क्या आएगा, छात्रा, आचारे, आचारिया, शिश्य, प्रिय, प्रिय, गज, गजा, क्रिश्न, क्रिश्न, ठीके, इसके लावा हम देखते हैं, जो पूलिंग शब्द के अंत में, अगर इन लगाए जाता है, तो वे भी स्ट्रिलिंग बन जाती है, ठीके, पूलिंग मतलब यहाँ पर दिया है, नाग, तो इसमें नाग में इन लगा देंगे, तो नागिन कहलाएगा, और नागिन क्या है, स्ट्रिलिंग है, बाग, बागिन, माली, मालिन, दोबी, धोबिन, ग्वाला, ग्वालिन, सुनार, सुनारिन, ठीके, नेक्स्ट, पूलिंग शब्दों के अंत में, नी प्रते लगाने से भी क्या हो जाता है, स् जाटनी. Next. पुलिण शब्दों में आनी प्रते लगाने से क्या जाते हैं? ये सब्द श्थ्रिलिंग में बदल जाती हैं, जैसे सीट, सिठानी, जीट, जिठानी, देवर, तेवरानी, नौकर, नौकरानी, चौधरी, चौधरानी, महतर, महतरानी. नेक्स्ट पुलिन शब्द के अंत में आईन जोड़कर भी स्ट्रिलिंग बनाए जाते हैं जैसे पंडित पंडिताइं, चौबा चौबाइं, लाला ललाइं, ठाकूर ठकूराइं पुले शब्द के अंत में अक किस्थान पर इका प्रते लगाने से वे किस में बदल जाते हैं? स्ट्रिलिंग सब्द में बदल जाते हैं तो यहाँ पर गायक, गायक का क्या हैगा, गायी का, लेखक, लेखी का, सेवक, सेवी का, नायक, नाई का, बालक, बाली का, अध्यापक, अध्यापी का, ठीक है इसके अलावा देख सकते हैं पुलिंग शब्द के अंत में बड़ा की स्थान पर यह शब्द जोड़ा जाता है यह प्रतिय लगाए जाता है तो क्या कहलाते हैं श्रिलिंग सब्द के रूप में बदल जाते हैं जैसे बूड़ा उड़ा के आएगाँ बुढ है और इसके अलावा हम इस्थ्रिलिंग शब्द कीस तरीके से बनाय जाते हैं कुस पुलिंग सब्दों के प्र्फिल कुल भिन होते हैं बिलकुल ही अलग होते हैं जैसे पिता के आएगा भाय बहन सम clarity सम्राग्जी बाग मा युवक यूति वर वधु नर मादा राजा रानी विद्वान विदूशी वीद विरांगना पुरुष स्त्री पति पत्नी इसके अलावा कुछ शब्द नित्य पुल्लिंग होते हैं नित्य मतलब हमेशा ही क्या कहलाते हैं पुल्लिंग होते हैं लेकिन अगर हम इन नित्य पुल्लिंग शब्द का स्त्री बनाना होता है तो उसके आगे क्या जोड़ना होता है मादा शब्द को जोड़ा जाता है मादा मादा शब्द अगर लग जाता है तो वे क्या कहलाते हैं वे नित्य पुलिंग नहीं होते हैं, बलकि वे स्त्रिलिंग बन जाते हैं, ठीक है, तो आएए हम देखते हैं, पुलिंग, मच्छर क्या है, मच्छर हमेशा पुलिंग ही है, लेकिन उसका हम लों को मच्छर का स्त्रिलिंग बनाना है, तो क्या हैगा, मादा मच्छर, ठीक है, कचुआ, मादा कचुआ, भेडिया, मादा भेडिया, बिच्चु, मादा बिच्चु इसके अलावा कुछ शब्द, कुछ स्ट्रिलिंग सब्द, कुछ शब्द हमेशा स्ट्रिलिंग के रोप में प्रियोक किया जाता है लेकिन हमें उनका इस्त्रिलिंग बनाना होता है तो क्या कहते है हमें उनका इस्त्रिलिंग ये सब्द क्या है पुलिंग के रूप में दिया हुआ है इस्त्रिलिंग के रूप में दिया है लेकिन हमें उनका इस्त्रिलिंग बनाना होता है तो उनकी आगे क्या पुलिंग बनाना होता है तो क्या जोड़ दिया जाता है नर शब्द नर मतलब पूरुष्ट जाती का बोध कराने ठीक है जैसे मचली मचली क्या है पुलिंग है ठीक है तो इसका स्त्रिलिंग क्या एगा नर ये क्या है पुल्लिंग पुल्लिंग है और ये स्त्रिलिंग मक्खी तो मक्खी का पुल्लिंग क्या एगा नर नर स्त्रेलिंग तो मक्की का नर मक्की दितली नर दितली, कोयल, नर कोयल, चिपकली, नर चिपकली, चीटी, नर चीटी, गिलहरी, नर गिलहरी, चिडिया, नर चिडिया, चील, नर चील, मकडी, नर मकडी, तो बच्चों यहाँ पर क्या, कन्फ्यूज नहीं होना, यहाँ पर जो दिया है न, वही स्त्रिलिंग में दिया है ठीक है यहां पर जो दिया है यह हमेंसा किसमें प्रयोग में होते हैं यह सब्द हमेंसा किसमें होते हैं स्थ्रिलिंग में होते हैं लेकिन हमें उनका पुलिंग बिनाना होता है तो उनमें नर्षब्द को जोड़ दिया जाता है नर्षब्द को जोड़ने से क्या बन जाते है भी पुल्लिंग बन जाते हैं तो इस चेप्टर के सभी यह चेप्टर आपको फिनिश हो गया है अब इस चेप्टर के एकस्साइज आपके वार्चप रूप में सेंड किया जाएगा जिसे देखकर आपको अपने बुक को फिल करना है ओके थैंक यू